दस स्वादिष्ट ठंडाई रेसिपी भाग एक पारंपरिक ठंडाई, ट्रेडिशनल ठंडाई ये सबसे आम ठंडाई रेसिपी है जिसे खस-खस, सौफ, मेवा, मसालों और दूढ के साथ बनाया जाता है इसे आप बादाम की जगह पिस्ता या खर्बूजे के बीजों से भी बना सकते हैं सामगरी, खस-खस, दो बड़े चम्मच, सौफ, दो बड़े चम्मच, बादाम, दस से बारा, पिस्ता, पांच से छे, खर्बूजे के बीच, एक बड़ा चम्मच, काली मिर्च, दस से बारा, इलायची, पांच से छे, केसर, दस से बारा धागे, दूद, एक लीटर, चीनी स्वादा अनुसार विधी खस-खस को 30 मिनट के लिए पानी में भिगो दें बादाम, पिस्ता और खरबूजे के बीजों को छील ले सभी सामगरी को मिक्सी में पीस कर पेस्ट बना ले दूद को उबाले और ठंडा होने दें ठंडे दूद में पेस्ट, चीनी और फेसर मिलाएं, ठंडाई को फ्रिज में ठंडा करें और फिर सर्फ करें सुझाव आप अपनी पसंद के अनुसार नेवा और मसालों की मात्रा को समायोजित कर सकते हैं आप ठंडाई में गुलाब जल भी मिला सकते हैं आप ठंडाई को प्रिज में भी में ठंडाई को प्रिज में जल बाई में बाई प्रिज़ सकते हैं